नमस्कार मित्रों, हार्दिक अभिनंदन है एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी में। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे मॉडल प्रश्न पत्र, या अगर मैं बात करूं प्रतिदर्श प्रश्न पत्र, बाल विकास और सीखने की प्रक्रिया के बारे में। इसमें हम देखेंगे कि जो अभी तक प्रीवियस जो थ्री इयर्स के जो पेपर्स आए हैं उसमें से क्वेश्चंस आपने देखे होंगे आ, हमारे इस चैनल पे। मैंने क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशन भी डाला है, जो बचे हैं वो मैं डाल रहा हूँ। तो उसमें रेपिटेटिव क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं, उनकी पुनरावृत्ति हुई है, उन सभी को शामिल करते हुए जो पंद्रह में आए हैं, सोलह में आए थे और सत्रह में जो आए थे वो अठारह में जिन क्वेश्चंस की आने की जो संभावना है, ठीक है, जिनकी प्रबल संभावना है, उनको मैंने अपने इस वीडियो में आज उन क्वेश्चंस को समाहित किया है, ठीक है, उन प्रश्नों को जो है समाहित किया है। तो वो क्वेश्चंस आप यहाँ से देख सकते हैं और उनके बारे में पढ़ सकते हैं। वो संभावित प्रश्न है जो है, तो आपसे 2018 BTC या DELED की मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ से वो पूछे जा सकते हैं। तो चलिए इसमें देखते हैं जो प्रतिदर्श या मॉडल प्रश्न पत्र है, इसमें बाल विकास और सीखने की प्रक्रिया के तहत सबसे पहले हम बहुविकल्पीय प्रश्नों की बात करेंगे। इसमें काफ़ी कुछ, और उसके बाद देखेंगे अति लघुत्तरीय, फिर देखेंगे लघुत्तरीय प्रश्न जो है आ, के आ, प्रश्नों के बारे में। तो सबसे पहले हम बहुविकल्पीय की यहाँ पर बात कर रहे हैं। मैंने यहाँ पर मित्रों ध्यान रहे केवल मैंने क्वेश्चंस को लिखा है, आप उनके आंसर्स को आप एक ये भी कर सकते हैं कि आप सीधे पढ़ें, ठीक है, कि उनकी उसका उत्तर क्या है, ठीक है। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत है, किसी भी सवाल में दिक्कत है, तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं, वहाँ पर मैं उनको उत्तर देने की कोशिश करूँगा। या अगर हो सकेगा तो ये जो क्वेश्चंस मैं इसमें डाल रहा हूँ अभी, उन सारे के जो है जो आंसर का जो वीडियो है वो भी मैं बना दूंगा, ठीक है। लेकिन आप लोग कोशिश करिएगा पहले जो है इन सभी के उत्तर देने की, जानने की, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं इसमें जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएं। तो कितनी अवस्थाएं हैं, ये ऑप्शंस में आपको दो तीन चार पाँच दिया होगा, ठीक है। तो मैं ऐसे ही बता दे रहा हूँ, चार अवस्थाएं, ठीक है। तो इसका उत्तर हुआ। तो इसी तरीके से आगे भी आपके उत्तर होंगे। जैसे दूसरा जो सवाल है, बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे, ठीक है। तो, तो बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत किसने दिया था? बुद्धि के कई सिद्धांत हैं, एकात्मक सिद्धांत है यानी एक कारक है, द्विकारक है, त्रिकारक है, ठीक है, बहु कारक है उसमें। तो इन सारे सिद्धांतों को जो है उनमें से पूछा है कि द्विकारक का सिद्धांत, ठीक है। तो स्पीयरमैन थे, यहाँ पर मैं बताए दे रहा हूँ अभी, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस के आंसर मैं बता दूंगा ऐसे ही, ठीक है। तो स्पीयरमैन त्रिकारक का भी इन्होंने ही दिया था। आगे इसमें बात करते हैं हम किशोरावस्था को किस विद्वान ने बड़े वेग, तनाव और उथल पुथल की अवस्था बताया है। तो ये थे, आप अच्छी तरीके से जानते हैं, स्टैनले हॉल थे ये, ठीक है। स्टैनले हॉल की डेफिनेशन थी ये।
नेक्स्ट है इसमें व्यक्तित्व मापन परीक्षण का नाम बताइए। तो व्यक्तित्व मापन परीक्षण उसमें टी ए टी बैटरी था और सी ए टी, ये सारे परीक्षण आपके आएंगे, तो उसमें से व्यक्तित्व मापन किससे होता है वो बताना था, बताना होगा आपको। कोहलर ने अपना प्रयोग किस, किस पर किया था, ठीक है, तो छः वनमानुष थे, उसमें सुल्तान था वनमानुष, तो ये आप बताएंगे उसमें, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें अभ्यास और अनुभव के द्वारा व्यक्ति बालक में होने वाला परिवर्तन क्या कहलाता है, तो आपके ऑप्शंस में होगा, आपको ऐसे भी पता होना चाहिए कि उसके उत-, उसका उत्तर क्या है। ध्यान लगाना है, तो ध्यान लगाना आपको ऑप्शंस में दिया रहेगा कि ध्यान लगाना क्या है। इसमें से चिंतन क्या है, तो चिंतन क्या होता है जब आप उसके बारे में पढ़ेंगे तो आप जान पाएंगे कि चिंतन एग्जैक्टली है क्या। आगे मैं बात करता हूँ इसमें सृजनात्मकता इनमें से क्या है, यानी कि कंस्ट्रक्टिबिलिटी जो है, सृजन करना, नई चीज़ों का निर्माण करना, ये ऑप्शन में आपको दिया हुआ होगा कि नई चीज़ों का विकास या निर्माण करना, वही आपका उत्तर होगा। अगला इसमें है पदों के योग से पदों की संख्या को भाग देने पर क्या मिलता है। अभी कल ही जब मैं सॉल्व कर रहा था बाल विकास के Question Paper को भाग तीन में मैंने इसको बताया हुआ है, ठीक है, कि किस तरीके से ये एवरेज मध्यिका वाली बात जो भी है, ठीक है, वो उत्तर होगा। बाल विकास की कितनी अवस्थाएं हैं, आप सभी जानते हैं बाल विकास की कितनी अवस्थाएं हैं, तीन अवस्थाएं हैं, ठीक है। अगले इसमें पावलोव ने अपना प्रयोग किस पर किया था, तो जो आई पावलोव थे उनके प्रयोग जो है किस पर किए गए थे, तो <coughs> सॉरी ये, आ, इसमें कुत्ता था जो है। टीएटी व्यक्तित्व परीक्षण का निर्माण किसने किया था, तो जो थीमेटिक परसेप्शन टेस्ट है उसका निर्माण किसने किया था। नेक्स्ट है इसमें थॉर्नडाइक ने अपना प्रयोग किस पर किया था। नवीन रचना या विचार का प्रस्तुतिकरण क्या कर, आ, करना क्या कहलाता है वो बताना है। बालकों द्वारा पूर्वजों से प्राप्त गुण क्या कहलाता है, उसको क्या कहा जाता है, तो आपके उसमें ऑप्शंस में दिया होगा जो है, ठीक है। कोहलर का सीखने का सिद्धांत किस नाम से है, जो लर्निंग का जो प्रिंसिपल था कोहलर का, वो उसका नाम क्या था, तो सूझ और अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें बाल विकास का सर्वाधिक, बाल मनोविज्ञान का सर्वाधिक महत्व, तो आप अच्छी तरीके से जानते हैं बाल मनोविज्ञान का सर्वाधिक महत्व आपके ऑप्शंस में होगा। प्रयास व त्रुटि के, त्रुटि के सिद्धांत के जनक, उनके बारे में बताना है कि कौन थे। नेक्स्ट है इसमें देखते हैं हम, केंद्रीय प्रवृत्ति का मापक नहीं है वो बताना है, ठीक है। इसमें काफ़ी कुछ क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर से हैं तो आप देख सकते हैं उनके उत्तर वहाँ से। जिन तथ्यों को भूतकाल में सीखा जा चुका है उन्हें स्मरण करना ही स्मृति है या कथन किसका है। नेक्स्ट है इसमें प्रतिभाशाली बालक की बुद्धिलब्धि कितनी होती है, मैंने बुद्धिलब्धि का टेबल बताया था, उसमें से आप देख सकते हैं प्रतिभाशाली बालक की बुद्धिलब्धि यानी आई इंटेलिजेंस क्वोशेंट यानी आईक्यू कितना होता है। बालकों में स्वतंत्रता की आकांक्षा किस अवस्था में प्रबल हो जाती है। नेक्स्ट इसमें बाल विकास को प्रभावित करने वाले कारक उसमें ऑप्शंस में दिए होंगे। नेक्स्ट हम किशोरावस्था की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला शब्द कौन सा है। सीएटी परीक्षण किस आयु के बच्चों के व्यक्तित्व का मूल्यांकन करने के लिए प्रयोग में आता है, तो जो सीएटी परीक्षण होता है तीन से ग्यारह वर्ष तक के बच्चों के लिए, ठीक है। संवेग का प्रकार नहीं है कौन सा, इसमें वॉटसन के प्राथमिक संवेगों के कितने प्रकार हैं, तो वॉटसन ने अभी बाल विकास का मैं सॉल्व कर रहा था तो उसमें मैंने बताया था तीन प्रकार हैं, ठीक है। वहाँ से आप देख सकते हैं वही एक भय वाला था, एक क्रोध का, क्रोध था और एक स्नेह था, ठीक है, प्रेम की भावना, ठीक है, फियर, रेज और आ, लव, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें अनुवांशिकता का वाहक है, वो बताना है आपको। नेक्स्ट देखते हैं इसमें शिक्षा मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा का केंद्र बिंदु क्या है। जो शिक्षा मनोविज्ञान है उसके अनुसार शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल किसने कहा, ये किसी मनोवैज्ञानिक ने कहा होगा, वो बताना है। पावलोव के प्रयोग में कौन सा अस्वाभाविक उत्तेजक जोड़ दिया, जो है अस्वाभाविक उत्तेजक क्या था जिस, जिसको उन्होंने जोड़ा था। बहुतत्व सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे। नेक्स्ट है इसमें किसने सबसे पहले प्रयोगशाला खोल खोलकर बुद्धि परीक्षण के कार्य को वैज्ञानिक आधार दिया, तो ये वुंट थे, W O U N T हम पढ़ते हैं इनको, वाउंट बोल सकते हैं, वुंट जो भी है, ठीक है। और इनके शिष्य थे उसके बाद कैटिल, ठीक है। तो सबसे पहले ये भी कहा गया कि बुद्धि शब्द का भी प्रयोग, बुद्धि शब्द का जो प्रयोग था वो भी वुंट ने ही किया था सबसे पहले। नेक्स्ट है इसमें बुद्धिलब्धि का सूत्र किसके द्वारा दिया गया था, तो वो बताना है हमको इसमें, ठीक है, बुद्धिलब्धि का सूत्र। नेक्स्ट है इसमें कौन सा गणितीय माध्य नहीं है, तो इसमें जैसे गुणोत्तर माध्य दिया है, हरात्मक माध्य, समांतर माध्य और बहुलक दिया है, तो ये चारों ऑप्शंस मैंने यहाँ पर दे दिए हैं, आप इनमें से बताना कौन सा नहीं है। मनोविज्ञान का अर्थ क्या है, तो ऑप्शन में आपके दिया होगा कि मन का विज्ञान है या आत्मा का विज्ञान है, ठीक है, या औरों का विज्ञान है, फिर लास्ट में होगा व्यवहार का विज्ञान है। तो ध्यान रहे मित्रों, हमेशा ध्यान रहे कि जो मन का विज्ञान है वो व्यवहार का विज्ञान है, ठीक है। मनोविज्ञान का शाब्दिक अर्थ मन का विज्ञान निकलता है, लेकिन फाइनली जो निष्कर्ष निकल के आता है वो है ये व्यवहार, ठीक है, बिहेवियर, जो बिहेवियर है उसकी स्टडी करना, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम कुछ अति लघुत्तरीय प्रश्न देखते हैं जो कि संभावित है, पूछे जा सकते हैं आपसे। बालक में पाए जाने वाले जन्मजात अभिप्रेरकों के नाम बताने हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसमें अवर्गीकृत यानी अनग्रुप्ड डेटा प्रदत्त के तहत जो विषम संख्या वाले आ, संख्या होने पर जो है मध्यिका कैसे ज्ञात करने आ, करते हैं वो बताना है। युंग ने सामाजिक अंतरक्रिया के आधार पर व्यक्तित्व को किन किन भागों में वर्गीकृत किया है वो बताना है। गिलफोर्ड का त्रिआयाम मानसिक सिद्धांत क्या है। क्रंदन, बलबलाना, हाव भाव, शब्द भंडार आदि किस अवस्था से संबंध रखती है। शैशवावस्था इसका उत्तर है। नेक्स्ट है इसमें बालक के संवेगात्मक विकास के तहत विकासात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था, तो वो बताना है इसमें जो है किसने किया था। नेक्स्ट है स्मृति के अंतर्गत होने वाली चार प्रक्रियाओं के नाम बताने हैं। ध्यान किसे कहते हैं, संवेग क्या है। इसमें ध्यान रहे मित्रों एक एक लाइन का ही ये उत्तर होता है जो है, ठीक है। आप देखे होंगे अति लघु जब आप आ, आ, की समय सीमा देखेंगे तो तीस शब्द ही होते हैं, तो दो तीन लाइन में आप उत्तर केवल दे सकते हैं इसमें, ठीक है, उतना काफ़ी है। ध्यान किसे कहते हैं वो बताना है, अवधान की बात। संवेग, इमोशंस क्या होते हैं, सृजनात्मकता क्या है वो बताना है। जीन पियाजे के चारों संज्ञानात्मक के भाग लिखिए, संज्ञानात्मक कौन से थे चारों उनके नाम बताना है। बाल्यावस्था की अवधि क्या है, सीएटी परीक्षण के निर्माणकर्ता कौन है, उसके बाद है सीखने से संबंधित प्रभाव के नियम के जनक कौन है, ठीक है, तो थॉर्नडाइक हैं, इसमें हम देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें कोहलर ने अपने सिद्धांत किस पर प्रयोग करके दिए, सिद्धांत का नाम बताइए, प्रयोग किस, किस पर किया और सिद्धांत का नाम क्या था वो बताना है इसमें। स्टैनले स्टैनले हॉल ने किशोरावस्था को कौन सी अवस्था कहा है वो बताना है। पाब्लो का सिद्धांत, कहने का मतलब पाब्लो का सिद्धांत क्या था, तो आप एक लाइन में बता सकते हैं कि सिद्धांत का नाम ये था और इन्होंने इस पर प्रयोग किया था, ठीक है। अति लघु में है तो इतना काफ़ी होगा आपके लिए आपके उत्तर के लिए। नेक्स्ट है इसमें अशिक्षित व्यक्ति बालकों के बुद्धि मापन को के बुद्धि का जो मापन है उस परीक्षण मतलब का नाम बताना है कि किस परीक्षण से करते हैं। नेक्स्ट इसमें देखते हैं उत्प्रेरणा किसे कहते हैं, बुद्धि लब्धि निकालने का सूत्र क्या है, व्यक्तित्व की परिभाषा, रोर्शा परीक्षण किसने दिया था। तो रोर्शा परीक्षण ये भी मैं बता चुका हूँ जो है अपने वीडियोस में कि रोर्शा परीक्षण किसने दिया था, ठीक है, आप लोग जानने की कोशिश करिएगा, नहीं आता है फिर मैं बताऊंगा इसमें जो है। नेक्स्ट है इसमें मध्यमान का उपयोग कब किया जाता है, हल एक मनोवैज्ञानिक थे तो हल के अनुसार सीखने की प्रक्रिया का आधार क्या है। नेक्स्ट है इसमें बच्चों की भाषा विकास में अवरोधक दो कारक, सक्रिय विस्मृति का अर्थ क्या है। नेक्स्ट है बालक की वृद्धि कब रुक जाती है। उसके बाद है सीखने के वक्र में सीखने में उन्नति का होना, ठीक है, यानी कि मैं प्रोग्रेस कर रहा हूँ अगर जो है, अगर मैं लर्निंग कर्व के कर्व की बात करूँ तो उसमें जो उन्नति का होना है वो किसका सूचक है। मध्यांक की कोई एक परिभाषा बताइए। उसके बाद है टीएटी का संबंध किससे है, अंतर्दृष्टि की एक परिभाषा, अनुबंध क्या है, अनुबंधन क्या है, बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत किसने दिया था, ठीक है, ये पूछा है आपके अति लघु में, आपके ऑब्जेक्टिव में भी पूछा गया है, आपके अति लघु में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है जो आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें केंद्रीय प्रवृत्ति का अर्थ और प्रकार, अधिगम में प्रेरणा की आवश्यकता क्या है, प्रेरणा संबंधी चालक के सिद्धांत के प्रतिपादक, वैयक्तिक भिन्नता से आशय, अभिवृद्धि विकास क्या है, अभिवृद्धि या विकास क्या है, बुद्धि कितने प्रकार की होती है, प्रयत्न और भूल द्वारा सीखना क्या होता है, ठीक है। तो मित्रों ये थे कुछ क्वेश्चंस बाल विकास और सीखने की प्रक्रिया के तहत जो प्रतिदर्श प्रश्न पत्र या मॉडल पेपर की मैं बात करूं जो है, आप में से काफ़ी लोगों ने बोला था कि इस तरीके का एक वीडियो मैं बनाऊं, तो ये आप ही लोगों के लिए है, आप यहाँ से देख सकते हैं। इसमें अभी लघुत्तरीय प्रश्न जो है बचे हुए हैं, तो मैं अगले वीडियो में उन लघुत्तरीय प्रश्नों को और साथ में अगर मुझको और क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट मिलते हैं देखने के लिए, ठीक है, जो बहुविकल्पीय से हैं या अति लघु से हैं, तो वो मैं अपने अगले वीडियो में ज़रूर इंक्लूड करूँगा। तो मिलते हैं मित्रों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।